सही एक्सपोजर तब मिला जब तमिल मूवी बॉम्बे जो नाइनटीन नाइंटी फाइव को रिलीज़ की गई थी।
बड़ी मशहूर मूवी थी।
अस्सलाम वालेकुम।
नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल और हेलो।
हेलो।
I hope आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। हम लोग बिल्कुल मज़े में हैं। और हमने जो व्लॉग सीरीज़ स्टार्ट की है जिसमें कि एक पाकिस्तानी विजिट्स India इसका नाम है, इसका टाइटल है, और हुदा उनका नाम है। अपने ससुराल आती हैं कैलिकट अपने हस्बैंड के साथ। अच्छा, आठ पार्ट सात पार्ट्स हम लोग देख चुके हैं। मुख्तलिफ़ जगहें उन्होंने हमें कैलिकट की दिखा दी हैं, मतलब केरला में है कैलिकट। और आज उसका अगला पार्ट हम देखने जा रहे हैं। इसमें जी ये जा बेकाल फोर्ट लिखा हुआ है। अब ये कौन सी फोर्ट है ये हमें देखने को मिलेगी और उसके बारे में किला, और ये साथ साथ हिस्ट्री भी बताती रहती हैं, तो वो बड़ी अच्छी बात है।
फोर्ट फोर्ट तो किला होता है ना।
तो बहुत सारे लोग कह रहे थे कि कल आप लोगों ने इसको कंटिन्यू नहीं किया, तो हमने कहा ज़रूर इसको आज लेके आते हैं। और इसका एक आध पार्ट इसके अलावा और रह गया है, तो उसको भी एक या दो पार्ट्स, अच्छा दो पार्ट्स हैं।
है भी शायद दो हैं, नाइन भी और टेन भी है।
तो Undiluted Diaries इनके चैनल का नाम है। चैनल का नाम, वीडियो का लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में।
डिस्क्रिप्शन में जाके उसे चेकआउट करो। ये वीडियो देखने के बाद करेंगे डिस्कशन। स्टे विद।
अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मेरा नाम हुदा है। Welcome to Undiluted Diaries और ये है एक पाकिस्तानी का विजिट India में पार्ट एट। पार्ट एट तक पहुंच गए हम और कुछ ही वीडियोस के बाद मेरी ये सीरीज़ अपने इख्तिताम तक पहुंच जाएगी। दिल से उम्मीद करती हूँ कि हमारा राब्ता इस सीरीज़ के बाद भी रहेगा।
रोड्स बहुत छोटी छोटी हैं।
तो चलिए आगे बढ़ते हैं।
देखो एक गाड़ी को फिर उधर होना पड़ता है।
तो आज मैं आपको कहाँ लेकर जा रही हूँ? मैं आपको लेकर जा रही हूँ बेकल फोर्ट।
हो सकता है ये वाली रोड हो छोटी।
अब ये बेकल फोर्ट क्या है और कहाँ
व्हीकल
बेकल।
पे है,
अच्छा
व्हीकल फोर।
चलिए इससे पहले कि मैं उसके बारे में आपको कुछ बताऊँ, आइए मैं आपको एक थोड़ा सा ट्रेलर दिखाती हूँ।
अच्छा, ये गाना यहाँ पे शूट हुआ हुआ है, बड़ा मशहूर गाना है, मनीषा कोइराला।
जी हाँ, ये है बेकल फोर्ट
अच्छा, वाह वाह वाह, मतलब गाने शाने भी शूट हुआ।
जो केरला का सबसे बड़ा फोर्ट है और अरेबियन सी के कोस्ट पर है और अराउंड फोर्टी एकर्स की ज़मीन पर ये बना हुआ है। ये फोर्ट शिवप्पा नायका ने सिक्सटीन फिफ्टी ए डी को बनाया था।
फोर्टी एकड़।
अब शिवप्पा नायका जो थे वो किलादी किंगडम के राजा थे और इस फोर्ट को शिवप्पा नायका ने इसलिए बनाया था ताकि जितने भी हमले सी की तरफ से आ रहे थे वो उनको रोक सके।
शिवप्पा नायका।
काफ़ी अरसे बाद बेकल फोर्ट जो है मैसूर के किंगडम के अंदर आ गया और कुछ अरसे बाद ईस्ट India कंपनी के अंडर आ गया।
अच्छा।
आप जैसे अंदर जाते हैं तो आपको सबसे पहले एक मंदिर नज़र आता है। ये है हनुमान मंदिर। इसके अंदर जाने का मेरा बहुत दिल था और जब मैंने गार्ड से बात की तो गार्ड ने कहा था कि ये सिर्फ पूजा के लिए इस्तेमाल किया जाता है, वरना ये बंद ही रहता है।
अच्छा। अच्छा,
So that's why I couldn't go in.
इसकी entrance fees around twenty five rupees थी पर एडल्ट। कहते हैं कि यहाँ पे आपको कैमरा के लिए भी फ़ीस पे करनी पड़ती है, लेकिन मुझे ज़रूरत नहीं पड़ी क्योंकि शायद मेरा मोबाइल का कैमरा था।
हम्म
लेकिन अगर आप कोई दूसरा कैमरा जैसे कि D S L R camera या फिर आपने कोई ट्राइपॉड के साथ कुछ अपना काम करना हो तो you have to pay a fee for that.
हाँ, जैसा हमारे यहाँ भी होती है।
विकीपीडिया में पढ़ा तो जी जनाब कुछ यूँ पता चला कि नाइनटीन नाइंटी टू में गवर्नमेंट ने बेकल फोर्ट को एक ख़ास टूरिज़्म स्पॉट डिक्लेयर कर दिया था, लेकिन उसके बाद फिर भी इस बेकल फोर्ट को ज़्यादा विजिटर्स नहीं मिले थे।
अच्छा,
इसको सही एक्सपोजर तब मिला जब तमिल मूवी बॉम्बे जो नाइनटीन नाइंटी फाइव को रिलीज़ की गई थी, उसमें इस जगह को दिखाया गया था और उसके बाद से यहाँ पर टूरिस्ट का आना जाना लगा रहा।
बड़ी मशहूर मूवी थी,
साउथ India में बेकल फोर्ट काफ़ी मशहूर है, तो साउथ से तो लोग आते जाते ही हैं, लेकिन इस मूवी की वजह से नॉर्थ के अलावा दूसरे कंट्रीज से भी लोग
ये बहुत सादा सा ना फोर्ट,
बहुत पुराना है।
बेकल फोर्ट आते हैं।
ये वेल तो नहीं है?
वेल लग रहा है
और अगर आप काफ़ी साउथ इंडियन मूवीज़ देखते हैं तो ये जगह आपको नज़र ज़रूर आएगी। बॉम्बे मूवी का वो आइकॉनिक गाना जिसमें अरविंद स्वामी मदहोशी की हालत में मनीषा कोइराला का इंतज़ार कर रहे थे, वो इसी ही फोर्ट में था। इस दिन काफ़ी कम रश था, खामोशी भी थी और सुकून भी बहुत था, लेकिन यकीन माने इस गर्मी ने हमारा बहुत बुरा हाल किया था।
गर्मी।
और क्योंकि हम लोग अरेबियन सी के सामने थे तो ह्यूमिडिटी ने हाल बेहाल कर दिया था।
ये मुझे समझ नहीं आ रहा है सॉइल जो यहाँ पड़ी है इतना कुछ, इसके पीछे भी सारी हिस्ट्री है ना।
तो वो जो खामोशी और सुकून भी जो आप अच्छे से इंजॉय कर सकते हैं
काफी
अब तो ये पब्लिक के
वो
बड़ा लग रहा है,
लिए ओपन हो चुका हुआ ना।
भी मैं नहीं कर पाई।
बहुत बड़ा है।
हाँ,
ये जगह आप जो देख रहे हैं, ये शायद आपको लग रहा होगा कि ये कोई टनल की तरफ जा रहा है, लेकिन नहीं, ये जगह आपको लेकर जाएगी एक वेल की तरफ जो अब सूख गया है और इसकी भी
ये क्या है? वेल
बेल वही तो।
एंट्रेंस बंद की गई है।
अच्छा,
बेकल फोर्ट के अंदर आपको काफ़ी वॉच टावर्स नज़र आएंगे, पर ये जो वॉच टावर है ये सबसे ऊंचा वॉच टावर है। इसका पाथवे जो है काफ़ी स्टीप था, तो जब आप ऊपर चढ़ते हैं या वापस नीचे आते हैं तो बहुत ध्यान से अपने कदम आपको रखने चाहिए। इनफैक्ट मैं ये रिकमेंड करती हूँ कि आप रेलिंग को ज़रूर पकड़ें अपने ऊपर और नीचे जाने के लिए।
स्लिप हो सकता है।
हाँ, काफ़ी ऊंचाई है,
जब इस टावर के ऊपर आप पहुंचते हैं तो आपको एक हसीन नज़ारा नज़र आता है।
सारी ग्रीनरी है।
आपको पूरा बेकल और अरेबियन सी का पूरा थ्री सिक्सटी एंगल मिलता है। And I'm pretty sure this is one of the best place for the sunset
ये
hmm
view.
Arabian सी
और इस जगह पे आपको चालीस एकड़ में फैला हुआ बेकल फोर्ट कंप्लीटली सही से नजर आएगा।
बहुत बड़ी है यार, चालीस एकड़।
यहाँ पर अपने कदम बहुत ध्यान से रखिएगा, क्योंकि अगर आपका ध्यान इधर उधर हुआ तो आपके गिरने के चांसेस भी बढ़ जाते हैं।
वापसी को स्लिप होते ही होंगे।
हम्म
फोर्ट से सी शोर की तरफ पहुंचने के लिए फोर्ट के अंदर एक शॉर्टकट बनाया गया है। मैं उसकी वीडियो तो नहीं ले पाई।
हम्म
पूरे चालीस एकड़ पे जो फैला हुआ बेकल फोर्ट है उसको पूरा घूमने से बेहतर ये शॉर्टकट बनाया गया था ताकि वो सीधा डायरेक्टली फोर्ट से सी शोर की तरफ पहुंच सके।
अच्छा, शॉर्टकट नीचे से ले।
और ये जो आप जगह देख रहे हैं, इस जगह पर मिलिट्री इक्विपमेंट्स को या फिर वेपन्स को स्टोर किया जाता था और अभी ये बिल्कुल खाली है और एंट्रेंस यहाँ की भी बंद है।
इतना पुराना है,
इस फोर्ट के अंदर बहुत सारे खुफिया टनल्स या अंडरग्राउंड रूट्स थे
एक टाइम पे बनाया गया था, आज वो लोग ही नहीं है। और वो
बहुत सा खाली पड़ा हुआ।
जो इस्तेमाल तब किए जाते थे जब यहाँ पे कोई अटैक हुआ करता था।
हम्म
अच्छा, इसलिए बनाया गया था
हाँ, समंदर की तरफ से बनाया था ताकि
मैं इस वॉच टावर पर ये सोचकर चढ़ रही थी कि शायद ये वो वाला वॉच
जो टैंक्स वो यहाँ से कंट्रोल हो।
हाँ।
टावर है जहाँ पे तू ही रे पिक्चराइज की गई होगी, लेकिन बाद में रियलाइज़ हुआ कि जनाब वो वाला वॉच टावर तो समुद्र के सामने है और ये कि हम वहाँ तक नहीं पहुँच पाए। क्यों?
अच्छा,
जिसकी वजह ये गर्मी और ह्यूमिडिटी थी। अगर गर्मी ना होती तो हम यकीनन ये जगह और मज़ीद देखते, लेकिन हमें जाना पड़ा क्योंकि ह्यूमिडिटी और गर्मी ने, जैसे मैंने पहले बोला था, हाल को बेहाल कर दिया था।
हम्म ऐसी जगह आने के लिए वेदर अच्छा होना चाहिए।
वरना आगे जाकर यहाँ पे सी शोर की तरफ पहुँचने के लिए एक बहुत ही खूबसूरत पाथवे बनाया गया है, जिसको अगर आप जब भी जाएं तो ज़रूर एक्सप्लोर करिएगा।
हम्म
बेकल फोर्ट को अगर आप एक्सप्लोर करना चाहते हैं तो दो घंटे तो आप अपने दिमाग में ज़रूर रखें और एक घंटा एक्स्ट्रा ताकि
दो घंटे
चालीस एकड़ पे फैला हुआ।
आप सी शोर में जाके समुद्र का लुत्फ़ उठा सकें।
समुद्र के सामने ना।
हाँ,
यहाँ पर चलते हुए ये सोच आती है मुझे कि इस फोर्ट की जो दीवारें हैं उसने कितने मुख्तलिफ डायनेस्टीज़, रियासतें देखी होंगी और वक्त और लोगों को बदलते हुए देखा होगा,
हम्म मैं सोचो
वही मैं भी कह रहा था।
पर ये यहीं पे खड़े के खड़े रहे हैं।
कि इसकी अभी तक किस तरह इसकी दीवारों में स्ट्रांग होंगी ना जो अभी तक खड़ी हैं।
अपनी वीडियो को एंड करने से पहले आपको मैं एक बात बताना चाहती हूँ, वो ये है कि मैंने ये सोचा है कि मैं अपने India सीरीज़ पर एक क्यू एंड ए वीडियो बनाऊँ जिसमें मैं आपके सारे सवाल जो मेरे India की ट्रिप से रिलेटेड हैं मैं उन सब के जवाब दूँ। तो आप सबसे रिक्वेस्ट है कि कमेंट सेक्शन में जाके मुझसे वो सारे सवाल पूछें जो आप मेरे इस सीरीज़ से रिलेटेड पूछना चाहते हैं।
ऑल्दो मेरे सारे जितने भी सपोर्टर्स हैं, they have been amazing और बहुत रिस्पेक्टफुल रहे हैं, लेकिन एक दफ़ा ज़रूर ये मैं कहना चाहती हूँ कुछ चंद लोगों को कि अपने सारे सवालों को रिस्पेक्ट के दायरे में रख के पूछिएगा। तो ये रहा मेरा एंड ऑफ पार्ट एट, एक पाकिस्तानी का विज़िट India में। उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो।
ओके, Bekal Fort, और मैं इसको यही कह रहा था कितनी पुरानी फोर्ट है, और जिस तरह इन्होंने वीडियो में भी बोला कितने टाइम, कितने लोग, मतलब यहाँ पर क्या क्या हुआ होगा, कितने लोगों को देखा होगा।
कितने लोगों को देखा होगा
और आज ये फोर्ट तो वहीं की वहीं खड़ी है, लेकिन जिन्होंने बनाई थी या जो
जिन्होंने बनाया था वो नहीं है। अच्छा, मैं ये सोच रही थी कि जो इसकी वॉल्स है ना वो बहुत मजबूत लग रही हैं।
बड़ी पुराने टाइम की दीवारें या बिल्डिंग्स बहुत मजबूत होती थी।
हम्म।
और तू ही रे जो सॉन्ग यहाँ पे शूट हुआ है ना, वो बेसिकली बॉम्बे फिल्म का है, बहुत मशहूर फिल्म है। और वो लेकिन जो सी साइड पे था वहाँ पे वो बता रही थी शूट हुआ था। कहती मैंने जाने की कोशिश की लेकिन मैं गलत आ, उस पर आ गई, वॉच पे, वॉच टावर पे, वो दूसरी साइड पे था, समुंदर के पास था। और ओवरऑल ये है कि चालीस एकड़ पर फैली हुई पूरी फोर्ट है।
और वो कह रही हैं आपको दो घंटे चाहिए और एक्स्ट्रा टाइम भी चाहिए आपको उसके अलावा।
हाँ हाँ, इसको पब्लिक के लिए जब उन्होंने मतलब टूरिस्ट स्पॉट कर दिया तो फिर मशहूर ये, लेकिन तब हुई जब बॉम्बे फिल्म की शूटिंग यहाँ पर हुई।
और अभी भी लोग जाके सोचते होंगे ना, हाँ हिस्ट्री में इसलिए बना था सेफ्टी के लिए, जो अटैक्स उन्होंने बताया कि होते थे उसको कंट्रोल करने के लिए।
समंदर की तरफ से जो हाँ टैक्स होते थे उनको कंट्रोल करने के लिए या
और मतलब मैं देख रही हूँ वेल था इतना बड़ा, वो भी बंद कर दिया हुआ है, वो ड्राई हो गया हुआ है।
वो। अच्छा, फिर अगर आपने समंदर के पास जाना है, अरेबियन सी के पास, तो नीचे से एक शॉर्टकट बनाया, वरना पता नहीं कितना टाइम आपको पैदल चलते हुए समुद्र के पास जाने के लिए लग जाए।
हाँ, और I think बच्चे यहाँ नहीं आ सकते जितना।
हाँ, और वो गर्मी बता रही बहुत ही हब्स थी, ह्यूमिडिटी, और उसमें फिरना बड़ा मुश्किल है।
हाँ, ऐसी जगहों के लिए आपका वेदर अच्छा होना ज़रूरी है।
अच्छे वेदर में आए ऐसे तो और है। आप बताएं कितने लोगों ने इसको विजिट किया हुआ है और आ, इसके हवाले से कुछ शेयर करना चाहते हैं तो ज़रूर कीजिएगा। और बॉम्बे फिल्म कितनों ने देखी है तो ये, हाँ बॉम्बे फिल्म मैंने भी नहीं देखी, लेकिन उसके गाने बहुत हिट हुए थे, मुझे याद है।
मैंने नहीं देखी।
I hope आपको हमारे साथ देखने में अच्छा लगा होगा। अगर आप चाहते हैं हम इसके जो रिमेनिंग टू पार्ट्स हैं वो भी लेके आएँ तो कमेंट में हमें ज़रूर बताइएगा। ये वाला रिएक्शन अगर अच्छा लगा तो
So what do like and subscribe करो हमारे ब्लॉग से जाके लाइक एंड सब्सक्राइब कर लो।
इंस्टाग्राम पे फॉलो करेंगे लेटेस्ट फोटो स्टोरीज और अपडेट्स के लिए। इसी तरह आपके लिए हम लोग नए नए रिएक्शंस लाते रहेंगे। तब तक के लिए अपना ढेर सारा ख्याल रखिए।
अल्लाह हाफ़िज़।